Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, नवजात शिशु के पेट में गैस बनना बहुत ही नॉर्मल है। फॉर्मूला मिल्क पिए बच्चा या माँ का दूध पिए, अक्सर बच्चे के पेट में गैस हो ही जाती है। एक शिशु दिन में 10 से 15 बार गैस पास करता है, लेकिन कई बार ये प्रॉब्लम बच्चे की बहुत अधिक बढ़ भी जाती है, जिसके कारण बच्चा परेशान हो जाता है। बच्चों में गैस की समस्या होने से के कई कारण हो सकते हैं, जैसे दूध पीने के बाद डकार ना दिलाना, फॉर्मूला मिल्क डाइजेस्ट ना होना बच्चे को, बोतल से बहुत तेज़ी से बच्चा अगर दूध पी लेता है तो भी बच्चे के पेट में गैस हो जाती है। बार बार गैस बनने पर बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, रोने लगता है। अगर बच्चे को लगातार गैस की प्रॉब्लम हो रही है तो इसके चलते वो चिड़चिड़ा भी हो सकता है। ऐसे में बच्चे को गैस से राहत दिलाने के लिए आप कुछ घरेलू उपाय की मदद ले सकती हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको कुछ घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जो बच्चे को गैस होने पर काफ़ी कारगर साबित हो सकते हैं। तो अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि नवजात शिशु के पेट में गैस होने के क्या-क्या लक्षण होते हैं। देखिए, बच्चा बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा रहता है, बच्चे का पेट जो है बहुत ही फूला हुआ लगता है, बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है, पैरों और पेट पैरों को अपने पेट की ओर खींचता रहता है, बच्चा पेट को रगड़ता रहता है। बच्चे को जो पेट है बच्चे का, वहाँ से आपको ऐसा लगेगा गुड़गुड़ की आवाज़ आती है, बच्चा बार बार डकार लेता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको देखकर पता लग जाएगा कि बच्चे के पेट में गैस हो रही है। और सबसे कॉमन लक्षण है कि बच्चा तो रोता है और बच्चे को पेट में दर्द महसूस होता है। तो दादी नानी के टाइम के कौन से ऐसे घरेलू nuske हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने बच्चे को गैस से राहत दिला सकते हैं। सबसे पहला है हींग लगाना। देखिए, बच्चे के पेट में गैस से राहत दिलाने के लिए हींग का इस्तेमाल किया जाता है। गैस होने पर बच्चे की नाभि के ऊपर हींग का पानी मलें। अब आपको ये लगाना कैसे है और इसे लगाते वक्त किन बातों का आपको ध्यान रखना है। देखिए, जब भी आपके बच्चे के पेट में गैस होती है, नवजात शिशु है, अवरनाल अभी तक बच्चे की नहीं हटी है, तो आपको क्या ध्यान रखना है कि अवरनाल या नाभि के अंदर आपको बिल्कुल भी कुछ भी नहीं लगाना है जब तक बच्चे की नाभि अच्छे से सूख नहीं जाती है। तो आपको हल्का सा पानी गर्म करना है एक चम्मच में, उसमें दो एक चुटकी हींग डालना है। जब वो अच्छे से घुल जाए तो आपको उस पानी को बच्चे की नाभि के चारों तरफ लगाना है। बच्चे के पैर के अंगूठे में आप लगा सकते हैं, जिससे बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है और बच्चे गैस पास कर पाते हैं। आजकल बाज़ार में इसका रोल ऑन भी मिलता है हींग का, तो आप वो भी ले सकते हैं। वो बहुत इजी टू यूज़ है, आप उसको रात में दिन में कभी भी इजीली यूज़ कर सकते हैं, तो आप उसका भी इस्तेमाल बच्चे के लिए कर सकते हैं।
दूसरा है बच्चे की मालिश। देखिए, नवजात शिशु को गैस से राहत दिलाने के लिए पेट की मालिश करें। बच्चे की मालिश करने से पेट में जो गैस बच्चे की अटक जाती है वो बाहर निकलने में मदद मिलती है। देखिए, बेसिकली क्या होता है कि बच्चे के पेट में गैस बनने का जो कारण होता है कि बच्चे हवा निगल लेते हैं। ब्रेस्ट फीड करते हैं, बच्चे मुंह खोलकर दूध पीते हैं तो भी बच्चे दूध के साथ साथ हवा उनके पेट में चली जाती है। बॉटल से फीड करते हैं, तेज़ी तेज़ी दूध पीते हैं तो बच्चे के पेट में हवा चला चली जाती है। और जब आप बच्चे को दूध पीने के बाद डकार नहीं दिलाते हैं तो वो गैस बच्चे के पेट में दर्द का एक कारण बनती है। तो मालिश इसमें काफ़ी मदद करती है। बच्चे की मालिश करने के लिए उसे पीठ के बल लिटा दें, फिर उसके पेट पर कुछ देर तक सर्कुलर मोशन में मसाज करें। बच्चे की मालिश के लिए आप कोई भी बच्चे बेबी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके बच्चे को काफ़ी राहत महसूस होगी और बच्चे गैस पास करने में भी बच्चों को काफ़ी मदद मिलेगी। दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है ना कि जब भी आप बच्चे को फीड कराते हैं तो बच्चे का जो सर है वो थोड़ा सा ऊंचा रखें। देखिए, बॉटल से दूध पिलाएं या ब्रेस्ट फीड कराएं, बच्चे का सिर हमेशा थोड़ा सा ऊपर रखें, जिससे कि बच्चे के पेट में हवा कम जाए और बच्चे को गैस की समस्या कम से कम हो। तो दूध पिलाते वक्त अगर आप बच्चे का सिर थोड़ा सा ऊपर रखते हैं तो इससे क्या होता है कि दूध पीने के दौरान बनने वाली गैस ऊपर की तरफ आ जाएगी। तो ऐसा करने से वो आसानी से डकार लेकर गैस को बाहर निकाल पाएगा। आप चाहें तो दूध पिलाते वक्त नर्सिंग पिलो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पेट की सिकाई करने से भी बच्चे को आराम मिलता है। देखिए, अगर बच्चे के पेट में गैस की वजह से बहुत दर्द हो रहा है तो जल्दी से बच्चे को आराम दिलाने के लिए बच्चे के पेट की हल्के हल्के से सिकाई कर सकते हैं। इसके लिए आप गुनगुने पानी में तौलिया भिगोकर उसको निचोड़ लें और बच्चे के पेट पर थोड़ी देर रख दें। ऐसा करने से बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, तो आपको टॉवल को बहुत तेज़ पानी में नहीं डिप करना है, हल्के गुनगुने पानी में ही डिप करना है। नेक्स्ट है घुटने आप बच्चे के मोड़ते हुए बच्चे को साइकिलिंग करवाएं। कई बार बच्चे गैस पास नहीं कर पाता है, जिसके चलते वो बेचैन रहता है, तो बच्चे को साइकिलिंग कराने से भी बच्चे की मूवमेंट होती है और बच्चे को गैस पास करने में काफ़ी राहत मिलती है। तो ऐसा भी आप बच्चे को कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया, सबसे बड़ा इशू जो होता है बच्चे को पेट में गैस बनने का, वो होता है डकार न दिलवाना। तो बच्चे को हर बार दूध पिलाने के बाद आप डकार ज़रूर दिलवाएं।
डकार दिलवाने से क्या होगा कि काफ़ी हद तक बच्चा इस समस्या से बच सकता है और गैस की समस्या से बच्चे को बचना ही ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि रात में बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं और बहुत ज़्यादा परेशान भी करते हैं। और अगर आपका बच्चा ना अगर आपके फीड पर है, ब्रेस्ट फीड कर रहा है, तो आप भी अपने खाने पीने का बहुत अधिक ध्यान रखें। ऐसी कोई भी चीज़ें ना खाएं जिससे कि बच्चे को गैस की प्रॉब्लम हो। बायबादी चीज़ें, मटर, छोले, राजमा, ये सब चीज़ें खाने से बच्चों को गैस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो अपनी डाइट का भी आपको बहुत अधिक ध्यान रखना होगा जिससे कि बच्चे को ये सारी समस्याएं ना हो। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you, नमस्कार।